हलो दोस्तों, आज की वीडियो में हमें एक रोमेंटिक ड्रामा मोवी को एक्स्प्लेंग करेंगे, जिसे 2015 में रिलिस किया गया था, और इस मोवी का नाम है दा लॉपस्टर, इस मोवी में हमें एक ऐसे सुसाइटी को देखेंगे, जहां कोई सिंगल नहीं रह सकता है, इस में काफी अजीब लगता है, लेकिन इस मोवी में हम ऐसे ही एक सुसाइटी के बारे में देखने वाले हैं, तो चलिए इस मोवी को सुरू करते हैं, इस मोवी को सुरू करते हैं, जिसका नाम डेविड है, डेविड अभी सिंगल है, क्योंकि उसकी वाइफ उसे छोड़कर जैसा कि इस सुसाइटी का रूल है, सिंगल लोगों को रहना यहां अलाव नहीं है, इसलिए अगले दिन डेविड के पास कुछ लोग आते हैं, और उसे एक होटल में ले जाते हैं, जब डेविड इस होटल में पहुँचता है, तब वो देखता है वहाँ उसके जैसे अपना पार्टनर ढून सके, लेकिन डेविड यहां किसी को भी अपना पार्टनर नहीं बना सकता है, क्योंकि पार्टनर बनाने का एक रूल है, डेविड जिसे भी अपना पार्टनर बनाता, उसमें डेविड की सिमिलेरिटी होनी चाहिए, तभी वो दोनों अच्छे कपल बन सकते हैं, अगर कोई आदमी इन 45 दिनों में अपना पार्टनर नहीं ढून पाता है, तब 46 वा दिन उन्हें एक रूम में ले जाया जाएगा, और इन लोगों को अपने पसंदीदा जानवर में ट्रांसफॉर्म कर दिया जाएगा, इस होटल को ओलिविया और उसके हस्वि लोब्स्टर बनना है, क्योंकि लोब्स्टर 100 सालों तक जीनदा रहते हैं, और डेविट को समंदर बहुत पसंद है, डेविट के पास एक डॉग भी होता है, लेकिन असल में वो डॉग नहीं है, वो डेविट का भाई है, वो 45 दिनों तक अपना पार्टनर नहीं ढून पा और डेविट की मोम अब जू में रहती है, इस होटल में ऐसे बहुत से अजीब रूल्स हैं, जैसे इस होटल में मास्टर बेट करना मना है, इस होटल में एक मेड आकर इनके साथ इंटीमेट होती है, वो भी फ़र्स फुली, ताकि इनका लड़कियों के उपर अट्रेक्श जो कंडिडेट जितने लोगों को मारता, उनके 45 दिनों के टाइम को उतना ही एक्स्टेंट कर दिया जाता था, जिससे इन लोगों को और भी समय मिल जाता, ताकि वो अपना पार्टनर अच्छे से ढून सके, यहां डेविट की फ्रेंड्सिप दो लोगों से हो जाती है, इ जो कि एसले जानवर बनना नहीं चाहती है, लेकिन एसले की बातों का डेविट पर कोई असर नहीं होता है, धीरे धीरे काफी दिन गुजर चुके हैं, और अभी तक डेविट रोबर्ट और जान पार्टनर नहीं रून पाए हैं, इसलिए जान को अप टेंसन होने लगती ह क्योंकि उसे जानवर नहीं बनना है, वहीं दोस्ती और हम लोग एक female candidate को देखते हैं, जिसे नाक से हमेशा खुन बहता रहता था, जोन उस लड़की को परपोस करता है, लेकिन होटल के रूल के अनुसार उन दोनों में कुछ नकुछ similarities होनी चाहिए, तभी वो दोनों अच पुजल को एकसेप्ट कर लेती है, और अब इन लोगों के एक कपल के तरह मान लिया जाता है, इसके बात से जॉन अपने साट और अपने नाक के पास टोमैटो कैचप लगाता था, ताकि उसके पार्टनर को ऐसा लगे कि उसके नाक से खुन निकल रहा है, वहीं दूसरी औ पर हम लोग डेविट को देखते हैं, जो अभी तक सिंगल है, इसलिए वो एंजलिका को प्रपोस करता है, लेकिन एंजलिका इमोसनलेस होती है, और इसलिए डेविट को भिया वैसा ही बनना पड़ेगा, अब ये दोनों काफी वक्त साथ जाते हैं, एक दिन एंजलिका और डेविट साथ में होते हैं, तब एंजलिका डेविट का टेस्ट लेने के लिए मरने का नाटर करती है, लेकिन ये सब देखकर भी डेविट कुछ भी रियक्त नहीं करता है, इसके बाद एंजलिका को ऐसा लगने लगता है, कि डेविट भी उसी की तरह है, उसमें भी कोई इसके बाद एंजलिका उसे हां कर देती है, और अब इन दोनों को भी कपल मान लिया जाता है, लेकिन धीरे धीरे एंजलिका को डेविट पर सक होने लगता है, इसलिए वो डेविट के डॉग को मार देती है, इसके बाद वो डेविट का रियक्सन देखती है, जब अब डेविड भागने लगता है, होटल की एक मेडूस की मदद करती है, इसके बाद डेविड एंजिलिका को बेहोस कर देता है, और वो नर्स और डेविड एंजिलिका को उस कनफर्शन रूम में लेकर जाते हैं, और इसके बाद उसे एक जानवर में बदल देते हैं, इसके ग्रुप्स के भी कुछ रोल्स हैं, ये लोग एक दुसरे के साथ प्यार नहीं कर सकती है, ना ही एक दुसरे के साथ intimate हो सकती है, और ना ही को एक दुसरे से flushedвиг time कर सकता है, अगर ऐसा करता हुआ कोई भी आदमी पकड़ा गया, तो उसे सजादी जाती है, इस ग्रुप की इस ग्रूप के लोग सहर में नहीं जा सकते हैं क्योंकि अगर वो ऐसा करते हैं तो पुलिस इन्हें पकर लेगी और वापस होटल एटोरिटी को देदेगी जहां इन लोगों को जानवर में बदल दिया जाएगा यहीं डेविड रेचल नाम के एक लड़की से मिलता है रेचल वो मेड भी अपने हस्बेंड को डिवोस देना चाहती थी लेकिन जैसे ही वो अपने हस्बेंड को डिवोस देगी वो सिंगल हो जाएगी और इसके बाद उसे भी उस होटल के केंडिडेट बनना पड़ेगा और वो मेड ऐसा कुछ नहीं चाहती है इसलिए वो अब इस लो पोधा lizard वाइफ है। लेकिन अचानक एक automatic 911 के पास आता है और वह उसके पार्टनर में पुछता है ह। वह डियोट के मैरे certificate देखना चाहता आ। तभी वहां पर रहा है। और वह उस Romania से कहती है। वह डियोट की के हस्बेंट को गदन पॉइंट पर रखा जाता है और उसे ओलिविया को सूट करने के लिए कहा जाता है और वो जॉन की वाइप सी ये कहता है जॉन के नाथ से कोई विखुन नहीं निकलता है जॉन बस तुमसे नाटर कर रहा है लोनर गुरॉप्स किसी को भी मारना नहीं च चाहते थे कि तुम लोगों का रिलेशन कितना कमजोर और फैक है अब होटल की मेट भी इस लोनर गुरॉप को द्वैन करती है जंगल में रहते हुए ये लोग काफी समय गुजार चुके हैं अब धीर धीर रेचल और डेविड एक दूसरे के करीब आने लगते हैं और अब लोगों को स्याद देना भी जरूरी है एक दिन डॉक्तर को दिखाने का बहाना बनाकर वो रेचल को अपने साथ होस्पिटल ले जाती है वो रेचल सी ये कहती है इस ऑप्रेशन के बाद उसकी आँखे पुरी तरह से ठीक हो जाएगी लेकिन वो डॉक्तर की मदद से उसे बहुत उदा सुझाता है क्योंकि उन दोनों ने ऐसा सुचा था कि वो एक दूसरे से साधी कर लेंगे और इसके बाद सुसाइटी में अच्छे से रहेंगे लेकिन अभी ये प्रोसिबल नहीं है क्योंकि उन दोनों एक दूसरे के साथ रहना चाहते हैं और इसलिए ये लो वहाँ से भाग कर सहर आ चुके हैं इसके बाद ये दोनों एक डेश्ट्रेंट में जाते हैं इसके बाद डेविड एक चाकू मंगवाता है और वो अपने आपका अंधर करने की सोचता है ताकि ये दोनों फिर से एक जैसे हो जाएं और इन में एक जैसे similarities आ जाए और ये लोग असानी से साधी कर सके इसके बाद डेविड बात्रूम जाता है और वो अपने आँखों को फोर नहीं वाला होता है तभी उसका हाथ कापने लगता है और वो एफ़ा करने से डरने लगता है और ये सीन यहीं पर कट हो जाती है और हमें यहाँ कुछ भी पता नहीं चलता है कि डेविड ने अपने आँखों को डिस्ट्रॉय किया या उसने रेचल को छोड़ दिया इसके बाद हम लोग इस मोगी का लास्ट सीन देखते हैं जहां हमें समुंदर के लहरों को देखकर ये पता चलता है कि डेविड अपने आँखों को डिस्ट्रॉय नहीं कर पाया था और उसने रेचल को छोड़ दिया और वो अपने 45 दूनों में कोई भी पार्टनर नहीं ढुण पाया इसके बाद उसे होटल के अथुरिटी वाले पकड़ लेते हैं और उसे एक लॉबस्टर में कंवार्ट कर दिया जाता है इसके बाद डेविड को लॉबस्टर बना कर इस समुंदर में छोड़ दिया जाता है और इसलिए हम लोग मुवी के लास सिन में समुंदर को देखते हैं और यहीं पर यह मुवी खत्म हो जाती है अगर आपको यह मुवी अधिया जाती है